Hello viewers welcome to my channel ANGEL GABRIEL TAROTS and this video made for leo singh rashi के लिए आप लोग एक मैसेज है कि December month में कुछ एडवेंचरस थिंग्स करने का आपका मन बहुत करेगा। आपका मन करता भी है कुछ अलग करने का, औरों से कुछ अलग, मतलब जैसे होता है ना कुछ हिम्मत वाला काम, कुछ रिस्क टेकिंग जैसे होता है, खतरे मोल लेना कि आओ चलो कुछ नया ट्राई करते हैं या आओ चलो कुछ नया करते हैं, तो ये चीज़ आपके में मन में बहुत रहेगी। कहीं घूमने चले गए या आउट ऑफ कहीं स्टेशन चले गए या घर पे ही कुछ एडवेंचरस चीज़ से कुछ ऐसा आपने कुछ अलग करके दिखाने की कोशिश करी, तो ये अच्छी क्वालिटी है, इसको थोड़ा सा और उभारिए तो हो सकता है कि नई चीज़ आप क्रिएट कर पाएँगे। और यहाँ पे Angels मैसेज कर रहे हैं focus on your home and love. That means कि आपको अपने घर वालों पे और आपके जो love अफेयर्स या जो भी आपके love मेट सोलमेट हैं, वो जो भी आपके relationship में जो कोई भी है उसके साथ अच्छे संबंध बनाने की कोशिश करिए, थोड़ा फोकस करिए उधर भी, मतलब उनको वैल्यू करिए, उनको हेल्प करिए, उनको सपोर्ट करिए जो आपको वाकई में प्यार करते हैं, आपको वाकई में रेस्पेक्ट देते हैं। तो ये, आ, ये मैसेज आ रहा है। इससे क्या होगा कि जब हम अपने अपनों को जब वैल्यू करते हैं, अपनों को जब आदर सम्मान देते हैं, तो बहुत सी चीज़ें अपने आप ही, कर्मा जो होता है ना, कर्मा हमारा अच्छे, अच्छा बनने लगता है, तो चीज़ें अपने आप ट्रैक पे आती हैं। आपको इमोशंस में डूबने का बहुत ज़्यादा यहाँ मैसेज आ रहा है कि हो सकता है कहीं ना कहीं इमोशंस में डूब जाएं, बहुत ज़्यादा इमोशनल भावुक होने का यहाँ पे हो सकता है कोशिश, अ, बन रही है। तो मैं आपको ये एडवाइस करूँगी कि हेल्थ पे थोड़ा सा ध्यान दें। इमोशनल होना अच्छी बात है, कभी-कभी ऐसा होता है ना कि वो चीज़ नहीं प्राप्त हुई या आपके अकॉर्डिंग सब कुछ नहीं हुआ, लेकिन कुछ हद तक हुआ, सिक्सटी परसेंट हुआ, फिफ्टी परसेंट हुआ आपके सिचुएशन, लेकिन क्या होता है फिर आपको लगता है कि दुखी हो जाते हैं कि नहीं हमारे अकॉर्डिंग और ज़्यादा अच्छा होना चाहिए था, मतलब काम अच्छा होना चाहिए था या आपको वो अचीव करना है। बहुत ज़्यादा किसी के बारे में सोचते रहना, सोचते रहना किसी काम के लिए, किसी पर्सन के लिए। मैं आपको यह एडवाइस करूँगी बहुत ज़्यादा समय ना बर्बाद करिएगा, क्योंकि हो सकता है कि इमोशनल होने पर आपको कहीं ज़्यादा दुखी ना हो जाए और डिप्रेशन में ना चले जाएं। कई लोग ऐसे होते हैं, तो इसीलिए हेल्थ पे ध्यान दीजिए। Angels यहाँ मैसेज कर रहे हैं, हेल्थ का यहाँ card आया है। इमोशनल होना अच्छी बात है, लेकिन उतना ही करिए जितना सेटिस्फैक्ट्री हो, मतलब जितना कर सकते हैं उतना करिए, और हेल्थ पे ध्यान दीजिए ज़्यादा अपने। Angels आपको यहाँ मैसेज कर रहे हैं कि कॉस्मिक energy से कनेक्ट करने की कोशिश करिए। आपकी जो सुपर Devine एनर्जीज हैं, जो आपके एंसेस्टर्स हैं, जो आपके स्पिरिट गाइड्स हैं, जब आप, जब भी आप मेडिटेशन करते हैं तो क्या होता है कि आपके जो सेवन चक्रास हैं वो हील होना शुरू होते हैं और धीमे धीमे आप कनेक्ट हो पाते हैं Devine energy से। अब आपको कहीं ना कहीं से मैसेज करते हैं, अच्छी चीज़ें आपकी तरफ अट्रैक्ट होती हैं, जो चीज़ें समझ में नहीं आ रही होती हैं वो समझ में आने लगती है, चीज़ें ट्रैक पे आने लगती हैं। मतलब समझ लीजिए positive एक वे बनता है हर एक इंसान का, कोई जो मेडिटेशन करते होंगे। तो ये चीज़ करिए। हमारे बॉडी में सेवन चक्रास होते हैं, उन सेवन चक्रास को हील करने की कोशिश करिए। अगर किसी से रेकी हीलर से कांटेक्ट करना चाहते हैं तो हीलिंग करवाइए, और या हीलर खुद अगर आप कुछ सीखना चाहते हैं तो सीखिए। आपकी इंट्यूशन पावर अच्छी दिख रही है। आपके थर्ड आई चक्रा वो इंट्यूशन का ही होता है। आप पर्पल कलर का कलर यूज़ कर सकते हैं अपने लिए, इंडिगो या पर्पल कलर, वो अच्छा बनाता है, वो वो कलर होता है थर्ड आई चक्रा का, तो वो इंट्यूशन पावर को और बढ़ाएगा। तो कोशिश करेगा कि इंट्यूशन पावर और अच्छी आप करिए और चीज़ें आप पहले से भाप लेंगे, मतलब क्या अच्छा है क्या बुरा है, अगले जने के मन में क्या चल रहा है, क्या वो फील कर रहा है, ये आपके साथ होगा। और अच्छा अगर अपने साथ करना चाहते हैं तो यहाँ पे मेडिटेशन का आया है, मेडिटेशन करिए सवेरे शाम जब भी आपको मौका लगे, पाँच दस मिनट ही निकाल लीजिए, हफ्ते में तीन दिन भी कर लेंगे तो भी ठीक है। तो कम से कम आप अपने लिए देखिए, ये सब चीज़ें आपको अपने लिए तो करनी पड़ेंगी, तो ये चीज़ करिए। यहाँ पे आपको Devine energy यूनिवर्स मैसेज कर रही है कि जिस सिचुएशन में आप खड़े हैं वहीं रहिए, कंफ्यूज मत होइए कि हम ये भी कर लें वो भी कर लें, किसी ने कुछ कह दिया वो भी कर लें, जहाँ है वहीं रहिए। बी स्टिल का card है यहाँ पे, तो जहाँ है वहीं रहिए। जो सोच रहे हैं कि हाँ मुझे ये ज़रूरत है और ऐसे मुझे इसको इम्प्लीमेंट करना है, तो क्या होता है कि देखिए जो ज़िंदगी में आपको नीडेड है वो आपको पता है, और जनों को नहीं पता, तो इसीलिए अपने अकॉर्डिंग काम करिएगा और औरों की सुन लीजिएगा रेस्पेक्ट देने के लिए, लेकिन करिए अपने मन की ही। इस वक्त आपको यहाँ पे ट्रांसफॉर्मेशन के बहुत अच्छा मैसेज आया है, positive चेंज है, positive चेंज है। जैसे होता है ट्रांसफॉर्मेशन एक आ, मतलब अचानक से कोई चीज़, कोई नई चीज़ शुरू हो जाना, एक नया चैप्टर, नए लोग मिलना, या अचानक से कोई आइडिया आना माइंड में, अचानक से नया कुछ करने की कोशिश करना, और लगातार अगर आगे बढ़ते रहेंगे तो बहुत अच्छा है। पीछे मुड़ के मत देखिएगा कि क्या हुआ क्या नहीं हुआ, लोगों ने क्या कहा, या मतलब पीछे सिचुएशन क्या थी, कुछ नहीं, बस आगे बढ़ते जाइए और आप देखिएगा ज़िंदगी में नई नई चीज़ें होती ही रहेंगी। यहाँ पे ये मैसेज है आप लोग के लिए। कोई विश पूरी हो सकती है आप लोग की, कोई भी विश अगर आपके माइंड में बहुत दिनों से चल रही होगी और या कभी आई होगी कभी सालों साल पहले, तो वो हो सकता है कि वो एकदम से स्ट्राइक करे माइंड में। वैसे आपका मन यही है कि अच्छे दोस्त मिल जाएं, अच्छे लोग मिल जाएं, एक लॉयल एक पर्सन मुझे मिल जाए, क्योंकि यहाँ पे आ रहा है कि किसी ओकेजन्स पे भी आप जा सकते हैं, किसी मतलब वहाँ पे लोगों से मिलना जुलना या किसी से अच्छे संबंध बनने की कोशिश होना, ये इस तरह से कुछ दिख रहा है। तो कोई विश पूरी हो सकती है।
आप अपने विश को पूरा करने के लिए मैनिफेस्टिंग टेक्निक्स का भी यूज़ कर सकते हैं, जैसे थ्री सिक्स नाइन हो गया या फाइव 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 हो गया, वाटर हीलिंग होती है और वो भी आप यूज़ कर सकते हैं। या पूर्णिमा वाले दिन अगर चंद्रमा को देख के अगर विश अगर आप लगातार कह रहे हैं, कई कई बार कह चुके हैं, तो वो भी पूरी होती है। तो आपको यहाँ पे नेक्स्ट इससे मैसेज है, रोमांटिक रहेंगे आप, फन लविंग हैं आप लोग, फन मतलब मस्ती करना बहुत अच्छा लगता है। इससे क्या होगा, आपको गर्व महसूस होगा। Angels मैसेज क्या कर रहे हैं, कोई आर्टिस्टिक काम हो या हॉबीज़ या टैलेंट जो ऊपर वाले ने आपको दे रखा है वो ज़रूर करिए। कुछ इंटरेस्टिंग काम जो आपको अच्छा लगता हो, या म्यूज़िक सुनना या बजाना या कोई इंस्ट्रूमेंट या मतलब जो भी आपके हॉबीज़ या टैलेंट है उसको अंदर दबा के मत रखिएगा। जितना दबा के रख लेंगे ना उतना डिप्रेशन में जाएंगे। इसलिए अच्छा है कि उसको बाहर आने दीजिए, लोग पता चलने दीजिए। हाँ, उससे क्या होगा, तारीफ़ मिलेगी तो आप खुद भी खुश होंगे। तो उस टैलेंट को आप बाहर आने दीजिए। अच्छी अपनी मनपसंद चीज़ें करिए जो भी आपको अच्छी लगती हों। अपने love मेट के साथ घूमने फिरना आपको अच्छा लगता है, वहाँ जाइए, कहीं भी ट्रिप पे जाइए, कहीं पे भी कुछ शॉपिंग करना अच्छा लगता है शॉपिंग जाइए, कुछ भी जो आपको अच्छा लगता हो वो करिएगा ज़रूर इस month में। इससे क्या होगा, थोड़ा सा एक्सप्लोर होंगे आप बाहर, तो फ्रेश महसूस करेंगे और लोगों से मिलना जुलना होगा। ऑफ कोर्स कि आपको नए लोग भी, जैसे कि मैंने बताया ना, ट्रांसफॉर्मेशन हो रहा है, अभी किस फॉर्म में फॉर्म में है चेंज, ये एक अच्छे अच्छे चेंज की तरफ दिखा रहा है। तो मुझे लगता है कि आपको क्लियर हो गया होगा। लकी कलर की अगर मैं बात करूं, आपका जैसे मैं बताया कि आप अपनी इंट्यूशन पावर को अच्छा करने के लिए थर्ड आई चक्रा पे काम करिए, तो पर्पल वॉलेट कलर है। और वैसे जो दूसरा कलर आज जो आ रहा है वो ऑरेंज और येलो कलर है, या उसका मिक्सचर भी हो सकता है। तो I think the message is very clear from the divine energies. Thank you so much, thank you so much.